वर्ट क्रमांग 81 के पार्षद निलेश चोदरी द्वारा शेत्र की भवानीपुर कॉलनी में जल जमाव की समस्या को देखते हुए करीब एक करोर रुपे की लागत से नई ड्रेनेज लाइन डानने की कारे का भूमी पूजन किया गया। गौर्ट अलबै की वर्ट क्रमांग 81 में भवानीपुर कॉलनी में पिछले कई वर्षों से ड्रेनेज लाइन की समस्या बनी हुई थी जिसे लेकर शेत्रिय पार्षद चोदरी ने लगातार प्रयास किये और नगर निगम द्वारा शेत्र की दो ड्रेनेज लाइनों के लिए एक करोड छे लाग की राशी सिकुरित कराई डेट किलोमीटर में डलने वाली पूरी पाइपलाइन तीन महिने में पूरी हो जाएगी शेत्रवासियों सहित वरिष्ट नागरिकों ने मिलकर पाइपलाइन का भूमी पूजन किया इस मामले में जानकारी देते हुए शेत्र जिसे नागरिक डॉक्टर पंकच गर्ग और अवध किशोर शर्मा ने बताया कि एक करोड रुपे की लागत से भवानिपूर शेत्र में पाइपलाइन का काम का भूमी पूजन किया गया जिससे जन्जमाव की समस्या से मुक्ति मिलेगी देखी ये वाड इक्यासी के भवानिपूर कलोनी है और कई वर्षों से यहां पर जो ड्रेनेज की समस्या थी वो बड़ी विक्राल रूप ले चुकी थी क्योंकि में रोड पर जो एक लाइन डली थी उसका लेवल और उसके लेवल में डिफरेंस था वो थोड़ा सा उंच जाओ गया था इस हैतु हम लोग जो में सेकेंडरी लाइन है उससे एक बावन लाग रुपे की राशी से केशरबाग रोड से एक लाइन डाल के लाए हैं ताकि इसकी समस्या खतम हो उसके बाद में इस कॉलोनी की जो है अंदर डेड़ किलोमेटर लंबी लाइन पूरी कॉ उसकी लागत बावन लाग रुपे और इसकी लागत चोपन लाग रुपे कुल मिलाकर एक करोड़ छे लाग रुपे का ये पूरा काम भवानीपूर कालोनी के लिए किया जा रहा है आज सभी रहवासियों के साथ में हमने यहां पर भूमी पुजन किया है और मुझे इसा लगता है कि बहुत ही जल्द एक डेड़ महिने के अंदर ये पूरी लाइन डल जाएगी आज से इसका काम शुरू होगा और विवासियों का अच्छी सुविधा का लाब होगा है भावानीपूर कॉल्दिंग के अंदर पानी के जमाव की बहुत समस्या थी जिससे जिसके द्रेना करान के लिए यहां पर ड्रेनेज लाइन डाली जा रही है और वैसा पता लगाए कि इसके लिए 56 लाख रुपए का सैंक्षन हुआ है और इसकी वज़े से भावानीपूर की जो समस्या है उसको समाधान हो जाएगा में रोड पर भी ऐसे लाइन डल गई है और में द्रेना में रोड की पॉश कालोनी होने के नाते इसका एक ही मातर काम जो रह गए था वह ड्रेनेज लाइन का यहां सभी कर तरीके के सारे काम लाइट गार्डन के काम यहां पारशादों दोबाड़ा बिजएपी दोबारा करवाए गये है और इस बार जो काम अंतिम काम ब अच्छा से हमको निराकर करा रहा है।